हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप? देखिए, मेरी छोटी सी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है। मैं आज आपको बताने के लिए अपनी छत पर इसलिए लेकर के आई हूँ क्योंकि देखिए, ये थोड़े दिनों पहले आंधी और तूफ़ान बहुत आया था, उसके कारण मेरा ये गमला गिर करके टूट गया है क्योंकि ये पेड़ ज़्यादा बड़ा हो गया था। ये गुड़हल का प्लांट है और ये टूट करके ज़्यादा बड़ा हो गया था। तो आज हम इसको इस गमले के अंदर वापस रिपोर्ट करेंगे। तो इसके लिए देखिए, सबसे पहले मैंने गमले में, गमले को खाली करके और दो दिन तक गमले में अच्छी तरीके से धूप लगा ली है। आप देख ही रहे होंगे। अब मैं इस गमले में पानी डालती हूँ, इस टूटे हुए गमले में तो इसमें पानी बिल्कुल नहीं टिकता है। मैं सोच रही थी इसको बरसात के समय तक चला लूँ और फिर इसको इस गमले में शिफ्ट कर दूँ, लेकिन ये बहुत मुश्किल लगा मुझे। मैंने कहा मेरा प्लांट सूख जाएगा, उसके कारण मुझे आज इसको शिफ्ट करना पड़ रहा है। और आप जानते हैं कि इतना बड़ा प्लांट अगर सूख जाए एक गार्डनर के लिए तो उससे बड़ी दुख की बात और उसके लिए कुछ भी नहीं हो सकती कि उसका इतना अच्छा प्लांट सूख गया है। तो देखिए, इस तरीके से मैंने गमले में से इसको हटा करके और निकाल लिया है। और गमला इस, वो एक तो पहले ही वो टूट गया था और उसके बाद मैंने उसको तोड़ करके ही इसको हटा लिया। अब देखिए, आपको क्या करना है कि हाथ से धीरे धीरे करके इस तरीके से मिट्टी हटा लेनी है। और आप मेरे को ऐसे भी इस गमले को चेंज करना था, लेकिन एक बहाना भी मिल गया कि चलिए गमला टूट गया है तो अब तो चेंज करना ही है, क्योंकि इसकी रूट बाउंडिंग हो गई थी। तो इसके लिए अब जितने भी पोषक तत्व थे, देखिए आप कैसे जड़ों का जाल बन गया है चारों तरफ से। तो बेचारा अब ये पेड़ अगर इसको समय से नहीं बदला जाता तो ये बेचारा अंत में सूख जाता। तो आज हम आए हैं इसकी री, रिपोर्टिंग करने और इसको हम रिपोर्ट कर देंगे, इसके शिफ्ट कर देंगे इस वाले गमले के अंदर। तो इससे पहले हमको क्या-क्या करना है, मेन वीडियो उसी चीज़ के लिए है। तो देखिए, मैंने इस तरीके से इसको धीरे-धीरे करके, आप देख ही रहे होंगे कि मैंने अपने हाथों से, ये नहीं कि धड़ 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 ऐसा कुछ नहीं करना है, हमने को हमको धीरे-धीरे इसकी सारी मिट्टी हटा लेनी है। आप देख ही रहे होंगे कि आ, इतना पुराना गमला है फिर भी मिट्टी देखिए कि कितनी मिट्टी सॉफ्ट है और कितनी साफ़ है। इसमें से बेचारे ने सारा अपना जितना इसको लेना था ये पूरा इसमें से इसने अपना सब कुछ ले लिया है, प्रोटीन, न्यूट्रिशन सब कुछ ले लिया है। अब इसमें कुछ भी नहीं बचा है। अब ये बिल्कुल मिट्टी खाली हो चुकी है। अब हमको इसमें दोबारा ही इसमें सब कुछ डालना होगा, फास्फोरस डालना होगा, कैल्शियम डालना होगा, जो भी ज़रूरत होती है। उसके बाद देखिए, अब इसकी सबसे पहले हमको क्या करना है कि जो इसमें बारीक बारीक जड़ें हैं इनको काट करके हमको कम कर लेनी है। जो इसमें ये मोटी मोटी आपको दिख रही होंगी, इन मोटी जड़ों को बिल्कुल नहीं काटना है, ये इसकी मेन जड़ें होती हैं। इसमें हमको क्या करना है, सिर्फ ये जो बारीक बारीक जड़ें आपको दिख रही हैं, आपको ये कैंची की मदद से, ये नहीं कि आपको हाथ से तोड़ तोड़, हाथ से बिल्कुल इसको नहीं तोड़ना है। आप कोशिश करें कि कैंची से आप इस तरीके से, देखिए मैंने बिल्कुल बारीक बारीक जड़ें बिल्कुल काट करके हटा दी हैं और इसमें जो मेन जड़ें हैं वो रहने दी हैं। और ये वाला जो मेरा प्लांट है गुड़हल का, ये मैंने कलम से खुद ही ने तैयार किया था, मैं इसको नर्सरी से लेकर के नहीं आई थी, तो इसलिए इससे मेरा लगाव बहुत ज़्यादा है। मैंने चार पांच गुड़हल के प्लांट लगाए थे, लेकिन मेरा एक ही ये वाला फ्लावर सक्सेस हुआ। और भी लगाए हैं, लेकिन इस नस्ल का मेरे पास यही एक है, तो इसलिए मैं इसकी ज़्यादा केयर करती हूँ कि जब तक दूसरा नहीं आ जाए तब तक मुझे इसको बचा करके रखना है। अब अब बरसात में मैं इसी में से वापस कलम तैयार करूँगी। तो देखिए इस तरीके से हमने इसको काट लिया है, इसकी जड़ों को ट्रिमिंग कर दी है। अब उसके बाद देखिए हमको क्या करना है, ये मिट्टी मैंने दो दिन पहले, आपको जब भी आप गमला शिफ्ट करते हैं तो आपको क्या करना है कि मिट्टी दो दिन पहले ही उसको अच्छी तरीके से धूप लगा करके मैंने इसमें डाल दी है गोबर की खाद, साथ में डाल दी है थोड़ी सी नीम की खली, और उसके बाद मैंने इसमें डाल दी है कम से कम एक से दो कटोरी राख। आपको ज़्यादा राख इस्तेमाल नहीं करनी है, आपको बहुत कम, इतनी मिट्टी के लिए मैंने दो कटोरी राख ली है, क्योंकि उसमें नाइट्रोजन होता है तो वो बहुत ज़्यादा उतना फ़ायदेमंद भी नहीं होता है कि पेड़ों को हम उसमें भर कर के डाल दें, उससे क्या होता है कि नुकसान होता है। तो आपको क्या करना है कि इसी तरीके से देखिए पहले मिट्टी को धूप लगा लें और उसमें काउ डंक जो भी आपको मिलाना है आप उसमें सब कुछ डाल करके और सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से कम से कम दो दिन की धूप, ज़्यादा आपको मिट्टी को नहीं सुखाना है कि आपने सप्ताह भर पहले ही उसको सुखा दिया तो उसमें क्या होगा, उसका मॉइस्चर बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। हमको इसका देखिए आपको दिख रहा होगा कि इसमें अभी नमी, जबकि मैंने इसको दो दिन की धूप अच्छी तरीके से लगा दी है। और उसके बाद इससे क्या होगा कि देखिए इस तरीके से अब इसमें नमी भी बरकरार है और मैंने जो भी चीज़ें डाली थी अब ये मिट्टी बिल्कुल रोगाणु मुक्त हो गई है। और इसमें नीम की खली डाल दी है, राख डाल दी है। मेरे पास और अभी कोई भी और दूसरी तरीके की खाद उपलब्ध नहीं थी, इसलिए मैंने इसमें अभी और कुछ नहीं डाला है। बस आप भी अगर तैयार करते हैं तो आप भी इसी तरीके से मिट्टी तैयार करें। और अगर आप इस तरीके से भी मिट्टी तैयार करते हैं, जैसे आपने पचास परसेंट मिट्टी ले ली, चालीस परसेंट आपने उसमें काउ डंक ले लिया और थोड़ी सी राख ले ली और साथ में बोन मील अगर है तो आप ले लें, और नहीं है तो भी आप ऊपर से डाल सकते हैं। बोन मील का ऑप्शन होता है कि हम ऊपर से भी डालेंगे तो धीरे धीरे मिट्टी में सेट हो जाता है। और मैं अधिकतर बोन मील ऊपर से ही डालती हूँ, उसको डाल करके मैं उससे मिट्टी से उसकी कोटिंग कर देती हूँ, तो वह धीरे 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 मिट्टी में आ, मिल जाता है। तो उससे फ्लावरिंग अच्छी होती है, लेकिन अभी है नहीं तो इसलिए इस तरीके से देखिए मैंने इसको गमले में, आप देख ही रहे होंगे कि इस तरीके से हमने इसको मिट्टी को इसमें डाल करके और इसको अच्छी तरीके से आपको दबा देना है। और मैं आज इसकी ट्रिमिंग भी करने आई थी कि मैंने सोचा कि आज मैं इसकी कटिंग कर दूंगी, ये बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया, लेकिन मैं इसकी कटिंग क्या करूँगी, इसकी हर ब्रांच पर, हर आप देखिए कि एक भी ब्रांच इसकी ऐसी नहीं है कि जिस पर इसमें फ्लावरिंग नहीं हो रही हो। तो अब मैं काटने तो आई थी इसकी कि सोचा कि इसको कटिंग करके इसको थोड़ा छोटा कर देती हूँ, क्योंकि अब लेकिन क्या छोटा करूँगी, अब फिर एक सप्ताह इसका मामला पेंडिंग हो गया। मेरा वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब।